कांग्रेस के लोकप्रिय जिला अध्यक्ष उमाशंकर पाठक, ये छोटकी सिरिया गांव है, उनके आवास में मैं मौजूद हूं। आप वर्तमान में कांग्रेस के जिला अध्यक्ष भी हैं और इसके पूर्व में आप बांसडीह के ब्लॉक प्रमुख भी रहे। बांसडीह विधानसभा क्षेत्र राजनीतिक सुर्खियों में इसलिए रहता है कि यहाँ से बड़े-बड़े नेता जो है उत्तर प्रदेश के सदन में पहुँचते रहे हैं। बात करें बच्चा पाठक की, बात करें रामगोविंद चौधरी की, इसके पहले भी बड़े नेता यहाँ से जीतकर विधानसभा की राजनीति में पहुँचते रहे सदन में। लेकिन अब सवाल लोकसभा का है। लोकसभा चुनाव को लेकर आइए बात करते हैं उमाशंकर पाठक जी से। आपके गांव की सड़क बड़ी लाजवाब है, किसने बनवाया, सांसद जी ने विधायक जी ने?
ये प्रधानमंत्री सड़क योजना के मार्फत जो है बनी है, जो राजपुर से हथवारी जाती है, आठ किलोमीटर इसका लंबाई है।
सड़क बनी अच्छी, लेकिन गांव के ये छोटकी सिरिया गांव जोड़ने के लिए क्या है?
ये छोटकी सेरिया तीन तरह से रास्ता आता है। एक आप छाता रेलवे स्टेशन से आएंगे तो भी छोटकी सेरिया आ जाएंगे, राजपुर से आएंगे तो छोटकी सेरिया आ सकते हैं, बांडी से चलेंगे तो सेरिया मोड़ के नाम से केवरा से पहले है एक किलोमीटर, उधर से आएंगे तो छोटकी सेरिया आ सकते हैं।
क्योंकि आप विपक्ष में हैं तो हो सकता हो कि सही चीज़ ना बताएं, लेकिन सही बताइएगा, विकास कैसा हुआ है?
देखिए रोशन जी, जब हम भी प्रमुख थे तो बांसडीह ब्लॉक में आप जाएंगे तो आपको विकास देगा। विकास तो एक अपने दृढ़ संकल्प से होता है और उसमें सत्ता पक्ष और विपक्ष की बात नहीं है, अपनी ऊर्जा और अपनी पद की गरिमा के हिसाब से आदमी विकास करता है। और मैं देखता हूँ आज का दरमियान जो आपने विकास के बारे में कहा, तो विकास तो जो भी सरकार आएगी करेगी, निश्चित उसको करना है। चूँकि एक संविधान बना है, संविधान के अंतर्गत जब से पंचायती राज व्यवस्था लागू हुआ है और हर गांव में आप देखेंगे कि राजीव गांधी जब योजना लगाए थे और आज प्रधानों के खाते में पैसा जो है जाना शुरू हुआ और विधायक निधि हो, संसद निधि हो, जब से इन लोगों के खाते में गया तो हर क्षेत्र में विकास हुआ। और इस विकास के कड़ी को मैं मानता हूँ, जैसे आपने कहा कि मैं, तो ये सब कांग्रेस का ही then है। मैं पक्ष और विपक्ष की बात नहीं करता हूँ, ये कांग्रेस का then है जो विकास के उन्होंने शुरुआत किया।
थोड़ा सा मुद्दे से अलग होते हैं क्योंकि तो रही बात विकास की, अब रही बात लोकसभा चुनाव की। लोकसभा सीट का एक हिस्सा है बांसडीह विधानसभा क्षेत्र।
क्रांतिकारी टाइप के नेता यहाँ बहुत ज़्यादा हैं। क्रांति की बात होती है, विकास की बात होती है, बहस होती है। कांग्रेस इस सीट पर लगातार कई बार सांसद भी रही और आपने लगातार ऐसे कैंडिडेट को भी लगातार यहाँ से लोकसभा चुनाव लड़ाया है, भोला पांडे जी को, फिर बनारस के पूर्व सांसद राजेश मिश्रा जी को भी लड़ाया। अब मौजूदा समय में आपकी सीट जो है गठबंधन में है, समाजवादी पार्टी के रामाशंकर विद्यार्थी राजभर चुनाव मैदान में है। तो रामाशंकर राजभर के लिए कांग्रेस किस तरह से मैदान तैयार कर रही है? क्या जो कांग्रेस का मैदान तैयार होगा उस फील्ड में रामाशंकर विद्यार्थी आगे बढ़ेंगे?
देखिए, रामाशंकर विद्यार्थी इंडिया गठबंधन के प्रत्याशी हैं और इंडिया गठबंधन में जितने दल के लोग हैं, तो चूँकि यहाँ सलेमपुर विधानसभा लोकसभा जो है आपका सपा के पाले में गया और उस हिसाब से सपा के लोग ने जो है विद्यार्थी चूँकि पूर्व संसद भी रह चुके हैं तो उनको टिकट यहाँ मिला और विद्यार्थी जब से टिकट फाइनल हुआ लगातार वो क्षेत्र में लगे हुए हैं और उसके हिसाब से जनता सुन रही है और जनता जब भी संसद रहे भी हैं तो लोगों से मिलना आना जाना उनका लगा रहा है इस क्षेत्र में, तो विद्यार्थी दमदारी के साथ से चुनाव लड़ रहे हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है।
तो मैं क्षेत्र में जा रहा हूँ, जो प्रतिक्रिया आ रही है, जो फीडबैक आ रहे हैं कि रामाशंकर विद्यार्थी समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार हैं और वहीं भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार मौजूदा सांसद रविंद्र कुशवाहा हैं। अध्यक्ष जी, जो मैसेज है कि मायावती के भीम राजभर, अखिलेश और राहुल के रामाशंकर राजभर और राजभर वोट पे चोट मारने वाले एनडीए के साथी उत्तर प्रदेश सरकार के मंत्री और सुभाषपा प्रमुख ओम प्रकाश राजभर भी, तो राजभर वोट क्या कंफ्यूज नहीं है कि हम ओम प्रकाश राजभर को देखें या मायावती के भीम को देखें या अखिलेश के राम को देखें?
देखिए रोशन जी, निश्चित रामाशंकर विद्यार्थी कभी बसपा से ही लोकसभा के जीते हुए कैंडिडेट थे, संसद थे, उनका पकड़ अपना बिरादरी पर है। रामाशंकर विद्यार्थी सलेमपुर के स्वयं कहा जाए कि राजभरों के नेता हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। और आज इंडिया गठबंधन के सारे साथी जितने हैं, कांग्रेस के लोग प्रतिदिन हर गांव में जा कर के है नया पंचायत स्तर पर जा कर के अपना प्रचार प्रसार और विद्यार्थी जी का वोट दिलवाने का प्रयास कर रहे हैं कि कोई भी जो है ऐसे लोग न छूट जाए जो उनसे मिल करके और विद्यार्थी जी की चर्चा न किए।
तो मैं राजभर बिरादरी पे आ रहा था, क्या राजभर बिरादरी आपकी नज़र में तीन खेमे में है या फिर रामाशंकर के साथ है?
ना ना राजभर विद्यार्थी तीन खेमे में नहीं है, रामाशंकर विद्यार्थी के साथ हैं।
हम्म।
आप जाएंगे बगल में पिठाइच गांव है, पिठाइच गांव सभा है, उधर जाएंगे केवरा गांव सभा है, उसके बाद वहीं अकोली गांव सभा है। ये राजभरों का एक माना जाना हुआ। उस गांव में आप जाएंगे तो निश्चित आप पाएंगे कि राजभर बिरादरी जो एक हवा था कि ओम प्रकाश राजभर के साथ जो है राजभर बिरादरी है, लेकिन मैं नहीं मानता हूँ।
मतलब ये आपके कहने का मतलब है कि बिरादरी का नेता लड़ रहा है, उसको जिताना है, ये है मैसेज
ये बिरादरी शब्द हम नहीं कहेंगे, ये है कि वो हाँ, वो अपने समाज का वोट जो है उनके पाले में जा रहा है, या न ओम प्रकाश का कोई है या न भीम राजभर।
समाज का। मतलब वही मैं कह रहा हूँ कि उनका समाज रामाशंकर के साथ है, इसलिए है कि समाज का बेटा चुनाव लड़ रहा है।
जी जी रामाशंकर रामाशंकर विद्यार्थी के साथ हैं, विद्यार्थी ऊर्जावान है, क्षमतावान है, काम करने की उनके पास क्षमता है। और जो आपने कहा कि तीन खमे में बटे हैं, तो तीन खमे में नहीं बैठे हैं। एक बार राजभर बिरादरी सिर्फ रामाशंकर विद्यार्थी को देख रहे हैं।
मतलब भीम भीम राजभर और ओम प्रकाश राजभर का जादू आपकी लोकसभा में नहीं चलेगा।
नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। कभी चलो, मैंने ओम प्रकाश राजभर जी का चला था, आज ओम प्रकाश राजभर जी का नहीं चल रहा है।
क्या भीम प्रवासी हैं आप ही के लोकसभा क्षेत्र के?
देखिए, प्रवासी तो किसी भी को नहीं कहा जा सकता है भाई। मैं ये कह लीजिए कि हिंदुस्तान की कोई भी संविधान में कहीं जाकर के चुनाव लड़ सकता है।
नहीं, लोकसभा क्षेत्र के सीमा से बाहर के अंदर के?
नहीं, अंदरे के कहा जाएगा, वो अंदर के हैं।
चलिए, ये तो बसपा का मैटर। तो दूसरा है कि जनता के बीच जाते होंगे, बहुत सारे वादे आप लोग कर रहे होंगे और इंडिया गठबंधन का आप मुद्दा भी दे रहे होंगे, विकास का मैप भी बता रहे होंगे। तो ये इस बार गांव में जा रहे होंगे तो क्या संदेश लेके जा रहे हैं, क्या अपना मुद्दा बता रहे हैं, क्या बेहतर करने का इरादा बनाया आप लोगों ने?
नहीं, हम लोगों का जो राहुल जी जिस तरह से हमारे कांग्रेस पार्टी ने अपना गारंटी योजना तैयार किए हैं, उसके माध्यम से हम लोग जाते हैं और उसी को हम लोग जो है, जैसे नौजवानों के तीस लाख की नौकरी है, बेरोजगारों के लिए है, महिलाओं के लिए है, किसानों के लिए है, जो भी पांच जो है न्याय यात्रा में जो उन्होंने तैयार किए हैं गारंटी योजना, उसके हिसाब से हम लोग जा करके समझाते हैं और बैठ करके भरवाते भी हैं। ये लगातार कैंपिंग हो रहा है, लोगों के बीच में जाना आना लगा है और कहीं से मैं बार बार ये भी कहता हूँ कि रामाशंकर विद्यार्थी और रविंदर जी का दोनों का आप कोई विषय दे दीजिए और एक मंच लगा दीजिए दोनों को आमने सामने। और विषय को रामाशंकर विद्यार्थी हु भू न उतार दें तो रोशन जी आप जो कहेंगे सो।
तो नेताजी बांसडीह बेलथरा रोड सिकंदरपुर में क्या लहर है? क्योंकि देवरिया का दो विधानसभा उसमें शामिल है देवरिया में आपकी लोकसभा क्षेत्र का। बांसडीह सिकंदरपुर बेलथरा रोड में कांग्रेस का और समाजवादी का क्या जादू चल रहा है मतदाताओं पे?
रामाशंकर रविंदर कुशवाहा जी दस साल लगातार जो है संसद रहे लगातार रहे। और जनता के बीच में वो जा करके कहीं जो है ऐसा उनको कोई विकास का मुद्दा नहीं है जिस पर वो चर्चा कर लें। समाजवादी पार्टी के राम गोविंद चौधरी जी यहाँ के मंत्री थे। अब जाएँगे तो आईटीआई हो पॉलिटेक्निक हो या बिजली विभाग तमाम उन्होंने आज भी समाजवादी का जो विकास उन्होंने किया है उसके पहले चलेंगे तो मानिए इस क्षेत्र का बच्चा पाठक जी थे। जिस समय बच्चा पाठक जी विधायक हुआ करते थे उसके बाद मंत्री बने। बहुत ऐसे रोड था जो हमारे दियारा में जाने के लिए रोड नहीं था। बच्चा पाठक मंत्री बनने के बाद या विधायक बनने के बाद वो दियारा जो सांतवार से चांदपुर हो ये बिसौली रोड हो या सहतवार हो चाहे जो आप आए हैं राजपुर से सांतवार तक ये सब बच्चा पाठक जी का उस समय विकास का दिया हुआ है वो उनका विकास है। कांग्रेस शुरू से शिक्षा पर स्वास्थ्य पर ये ध्यान दे करके क्षेत्र में विकास किया। आज की जो सरकार वर्तमान की सरकार है और ये सरकार जो है दस साल आप देख लीजिए स्मार्ट सिटी बनाने का उन्होंने बहुत बड़ा प्लान रचा था सारे संसद भाजपा ने।
भाजपा ने।
पूरे संसदों ने एक गाँव का गोद भी लिए थे। यहाँ रमाशंकर विद्यार्थी कुशहर गाँव सभा का गोद लिए थे। आप कभी कुशहर गाँव का जा करके देख लीजिए रामाशंकर विद्यार्थी अपने संसद निधि से या अपने क्षेत्र में कुशहर गाँव सभा का कितना विकास हुआ है। मैं निश्चित जाऊँगा उस गाँव में आप जाएँ कभी कैंपिंग करें देख लीजिए। उनका गाँव जो है गोद लिया हुआ है। दूसरा आएँगे तो संसदीय काल में कोई ऐसा उनका विकास का मुद्दा नहीं है किसी गाँव में कि आप वो चर्चा कर सकते हैं कि मैंने ये काम किया हूँ। ऐसा कोई दिखाई विकास का नहीं दे रहा है जिस पर वो दस साल की सरकार में अपनी बात बात उनको तो सिर्फ़ ये कहते हैं जो मुझे सुनने में मिलता है कि हमको लोग जो है मत नहीं करते हैं मोदी जी को दे करके मत करते हैं।
बिल्कुल सही बात है मोदी लहर चल रही है जैसा बताते हैं वो। ये कह रहे थे कि बांसडीह विधानसभा क्षेत्र में आपका समाज क्या रोल निभा रहा है?
देखिए हमारा समाज जो है बुद्धिजीवी समाज रहा है। पढ़े लिखे सारे नौजवान हैं और आज रोशन जी जो नौजवान है और मेरा समाज के लोग या जितने अन्य वर्ग के लोग हैं वो इस सरकार जो है चार साल अग्निवीर योजना जो है, चार साल की नौकरी के जो इन्होंने दिया, आज भी किसी गांव में जाएंगे तो देखेंगे कि पहले नौजवान रोड से लेकर के अपने खेल के मैदान में जा कर के सुबह चार बजे भोर से लेकर के फिर शाम को खेलते थे। आज वो आज जो है अपने आप को ठगा हुआ महसूस करते हुए वो सब जो है खेलना बंद कर दिए, जा नहीं रहे हैं। अब अपने रोजगार के लिए, अपने जीविका के लिए कहीं दूसरे प्रांत में जा कर के प्राइवेट में, और वो लोग वहाँ जा कर के अपना काम करना वो प्रयास कर रहे हैं। जो प्रयास देश सेवा के लिए नौजवान करते थे, आज वो अपने रोजी रोटी के दूसरे विषय में जा रहे हैं। ये आज दिखाई दे रहा है। ये सरकार नौजवानों के साथ, किसानों के साथ छलवा की है और इनका खमियाजा 2024 में जो चुनाव है, एक तारीख के जो हमारे अंतिम चरण का चुनाव यहाँ बलिया या हम लोग का पूर्वांचल में जो भी है, इनको भुगतना है।
अच्छा, एक सवाल ये है कि आपने कहा कि रामाशंकर विद्या विद्यार्थी चुनाव जीतेंगे, तो रामाशंकर विद्यार्थी के चुनाव जिताने के लिए क्या बेस बनेगा? क्या कौन से लोग शामिल, मतलब किस तरह के लोग रामाशंकर राजभर को बल दे रहे हैं, शक्ति दे रहे हैं, ऊर्जा दे रहे हैं? तो इस ऊर्जा से कैसे लगेगा कि रामाशंकर विद्यार्थी भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार को पीछे करके आगे छलांग मार देंगे?
देखिए, रामाशंकर विद्यार्थी के साथ सारे नौजवान, मैंने कहा किसान हैं, नौजवान हैं, व्यापारी हैं, उनके स्वयं के लोग हैं, समाजवादी के पार्टी के जितने जो हैं, हाँ उनका है।
किसान, नौजवान, और कौन कौन? व्यापारी, परंपरागत हो।
और हम लोगों जो कांग्रेस के जो परमगत वोट है, जो लगातार सलेमपुर हो चाहे बलिया हो या घोसी कह लीजिए, तो सारे लोग इस समय जो है इंडिया गठबंधन के साथ और जिनके वो प्रत्याशी हैं उनके साथ लगे हुए हैं।
मतलब आपका समाज भी पूरी ताकत से लगा, चूंकि आपके समाज का उम्मीदवार अभी कोई बड़े लेवल पे नहीं है, मतलब पार्टी स्तर पे, तो आपका समाज भी जा रहा है।
देखिए, निश्चित जा रहा है।
लेकिन भाजपा करे नहीं जा रही है।
अब ये कहने की बात है, अभी तो वोट जब गिनती होगा चार तारीख को तो ये मालूम पड़ेगा कि कौन कहाँ लोग हैं, निश्चित ये दिखाई देगा आपको।
दोस्तों, छोटकी सेरिया का ये वातावरण शुद्ध रूप से दिखाई दे रहा है कि राजनीतिक माहौल है, राजनीतिक सरगर्मी है, लेकिन किसान, नौजवान, बेरोजगार जब किसी प्रत्याशी को देख रहा है तो बड़ी उम्मीद की राह देख रहा है, बड़ी उम्मीद से देख रहा है कि सांसद जी आ रहे हैं और रामाशंकर विद्यार्थी जो पूर्व सांसद, दोनों लोग आ रहे हैं। बांसडीह की राजनीति कुछ अलग है। बांसडीह की राजनीति सत्ता व्यवस्था दोनों तय करेगी कि इस बार सलेमपुर लोकसभा सीट पर किसकी सरकार बनेगी। फिर हम आपसे जुड़ेंगे, तब तक इतना ही। जुड़े रहे हमसे Ballia Aajkal से। मैं रोशन जायसवाल, नमस्कार।